Hello everybody, Vidyasagar Classes YouTube channel को आपन माननंगो बहुत बहुत फ्रागत, मूँ आपन माननं को प्रिय प्रदिपसर आपन माननं पाईँ अजी बहुत बढ़िया भीडियोटे ने कैस्ट्ची, जो मने अमारो विद्या सगर क्लासेस तरफुरू एबं अधर ने जरो सेल श्टडीरे मद्ध्यां OABS जो रिटिन टेस्ट रे सक्सेस्पूल ही चंती बाई पुक्तकर्जो ही चंती देर आल वेटिंग फर देर इंटर्वु इंद फास्ट विक अगोस्ट तो आपण माने जानी थिवे गुला बर्शरे आमरो अध्भूत पूर्वा सफ़ड़ता मिल थिला OABS इंटर्वु रे आमे स्पेशियल क्लास आरेंज कर थिलू बहुत गुड़े विडियो मध्या आमरे इस चैनल ले अफ्लोड कर थिलू तो सही ट्राडिशन कु कंटिनू करिवा पाई आम मने पूनी OABS इंटर्वु पाई विडियो अफ्लोड करिवू एबं पिला मानकों बोथ अफ्लाइन आव उनलाइन मोड रे मध्यां क्लास तबू तो एई जो विडियो टी आमर गोटे संपुल डिसकोसन चोधरे आपण मने OABS इंटर्वु रे विद्यास अगरे कोवड़े या क्वेस्टिन डिसकोसन करा जाए केमती कणा हुए पर्टिकुलारी गोटे संपुल विडियो OABS मैत्र गोटे अप्रोच कुँ नहीं कि आमने आची एई विडियो टी आपणांको सम्मुखरे नहीं कि आश्चु एई विडियो टी कुँ देखांतु एबं जदी आपण विद्यास अगर क्लास तो जो इंटर्वु रे डारे को फासिलिटेट कोरी बे तो चालांतु विडियो टी आरबह करी बाए जो ओए भिहसरा जो मैथमाटिक्स पर्षन अची बाए जो मने मैथमाटिक्स टीचर हबाँ रिटिन पास कोरी छल्टी से मने विडियो टी की देखीले डेफिनाटली किछी इन्पूट्स पाई पारि तो माथमाटिक्स कोड़े जिन्षो पिलामानुको केम ती आपनो पढ़े बे ताव परे क्वेस्चिन आस्तिला गॉलावर्षो तो आजे मैथ तीचोर आजे बिलीव इन एंप्लोईंग डिफ्रेंसियेटेद इंस्टोक्शन टेक्निक्स आजे एच स्टुडेंट्स कोरेंट्स नॉलेच और अन्रस्टांडिंग अप्डो पढ़े बे तार अर्था आपनो मने जाडे जाने थिए माथमाटिक्स एम्ति ओड़े सब्जेट्स जवुथरे फास्ट आफ़ आजे टीचोर आमको नीड अनलिशिस करियाग पोडिवो आप्टर दो पैंडेमिक। तोन आमकु अधियो भीजुवाल एड्स उस करिवाग। पडिवो, हैंड्स अन अक्टिविटी, पिला मनुको अक्टिविटी दवाग। पडिवो, पठाओ तांको अर्धाय करिवाग। पडिवो, और रियल लाइफ एक्जांपूल, रियल प्रियमेटल बेस रेत और फर्मुला तियारी हीचे से कंसेप्ट तांको संपुन रुपई भुजाएग पडिवो, आउँ सबुटु बड़ा जिन्सो टु एन्हांस क्रिटिकाल थिंकिंग और प्रोब्लेम सल्विंग स्किल, आई एंकोरेज स्टुडेंट तु वार कोला अदिशनली आई गाइड देम इन ब्रेकिंग डाउन कॉंप्लेक्स प्रोब्लेम इन्टु मैनेजबुल स्टेप्स प्रमोटिंग अनलेथिकल थिंकिंग तो देखा नुन्तु माथमेटिक्स रे अम्माने सट्रिक अलोचना करू किन्तु सट्रिक इस दो लास्ट टेप पराउंती तांकर confidence कुरो हबु आशने बड़ा बड़ा प्रोब्लेम को मध्या सहजरे solve करी पारीवे ता परे आगवड़े क्वेस्चिन अस्ते लाग वला थ्रा How do you address student motivation and engagement अजे math lesson आपना हमान देखेते math phobia थाय बहुत पिला कोंती जे नाइ सर माथमाटिक्स दोरो लागुची आमोरा मैथ हब्बो नी तो एभले या सिन्यार्यो और कोश्चिन जो दे आशिला जे पिलावा नूं केमती मोटिवेशन आणिवो मैथ करिवारे तांको मनरे जो प्रेरोनाटा आशिवो केमिती आशिवो तो किपिंग स्टुडेंट एंगेश्ट माथमाटिक्स इज कुश्या तो तांको माइंड आशिवो माइंड आशिवो केमिती आशिवो आई मेक दो सब्जेक्ट रिलिवांट और इंट्रेस्टिंग बाई शोइंग इट्स आप्लिकेशन वेरियोस स्विड्स आई ओल्स और इस कंपिटिशन प्रियेट आने एंजोईबुल लॉनिंग एक्स्पिरियांस तैंको भीतरे रेगूलर जाजिवो में टेस्ट दवाए तैंको भीतरे मार्क रख्या पैं तैंको भीतरे वाट हेल्दी कंपिटिशन हावा जे काम रखुची आमें तो कोह वार्ट तमारो टै पोजिटिव रिइंफोर्समेंट इविन भूल कले भी जोटा ठीक होट्शन ताया उपरे आमें गुरुतर दवा जदी ताहले पिलाटी माथमाटिक्स रे सबड़ो हेई पारिवो तो दाटी वी गीव देम अड़ेट मोटिवेसन तापरे आमें आवोडे क्वेस्चीन आम माथमाटिक्स रे पेरिनियाली स्ट्रोगल करांती तो सही भला पिलाम पाई आमार अप्रोच कोणर ओहिवा जदी क्वेस्चीन आशिला है वेन स्टुडेंट फेस पर्सिस्टेंट चालेंजस आउड फास्ट आइडेंटिफाई दो स्पेसिफिक अरियाज अफ दिफिकल् पैरेंट्स, गाडियांस और इंभल्बिंग देम तो लन्निंग प्रसेस कन अल्सो भी बेनेफिचल पैरेंट्स मनको इंभल्ब परिया पुड़यो कान घरे पिला भी मेजरेटी टाइम तार घरे भी स्ट्रोगल करुची तो गाडियान मने भी जदी कांशियोस है और से मने इंक्लुजिवीटी, एंस्योर, अल्स्टुडेंट्स फिल वैल्यूड अन्रेस्पेक्टेड वोट बड़ दिन्सो अमारा क्वेस्चिन आसे जे क्लास्रूम मैनेजमेंटर बहुत पिला लेट डाउन फिल करांती समान भागवांते जे के बला भल्लो स्टुडेंटकु सार समस्तां कर ओर थाचि भागवान समस्तां किछी रोल देगी पठे छोंटी तो नो तार अचिव स्पिरिट्टा लो है जेथे जोट पिला मोराली डाउन फिल कोर थाए इंफिरियोरेटी कंप्लेक्स हिनमन्याता भाब गोटे पिला अनरे आस्थाए तो स्टुडेंट्स आर एंकोरेश तो शेयर दर आइडिया दुदाट फ्रियर अप्जर्जमेंट तांकु केब्य भी निचा देखेवर नाएं शामने फ्री रे कुहांतु लेट दम मैक मिस्टेक्स फोट बेड दे मॉस्ट कम आउट विदार ओपिनियोंस आई सेलिब्रेट डाइबर्सिटी और इंडिया रव स्पेशालिटी से वहले अट्मस्प्यर क्लास्रूम रभी क्रेट कर याग पडिवो तो दाट स्टुदेंट्स विल रेस्पेक्ट अं एंजोई इच अदर सक्सेस रादा दन गेटिंग जेलॉस कारण स्कूल ले पिलावने साधाना तो तो त्या तो पू पूरुफंचुर अस्टूद गोगाड एंट्वस तो दिस थाइप ओ तीक वुरायाएक पूर्लाइच अप्टीकला स्टूदें इछ जी सीघूर्ड प्रटिक्लर पर दौट अ शुड्यूलाइट है थो पूर्टीकलार श्ट्रिवाप्टीकलार स्टशूरी उत मैं टेट education how will you use technology in mathematics so technology can be a valuable tool in mathematics education i integrate interactive whiteboards educational apps and online resources to supplement traditional teaching education is not everything so education supplemented by traditional teaching will do wonders to the classroom because experience is knowledge student but they should take advantage of the modern technology interactive whiteboard so that teachers can bring their ppt's and their materials these resources make abstract concept more accessible and provide opportunity so how do you keep track of individual student progress and assess their understanding of math concept so i regularly use formative assessments such as quizzes class discussions and short assignment to god's god's man major students understanding additionally i conduct periodic tests to assess their overall progress analyzing assessment results helps me identify areas of improvement and adjust my teaching strategy accordingly so according to me we have to address that problem of the student can you share an example of a successful math related project of activity you implement in the past toh tamko specific question pili ashi kare jay kichi math project tamma nne successfully implement kucho tara answer dekhan toh certainly in a previous class i organized a math here it out a innovative concept the math mehra organized a apanamane kari pariyo where students had to create math related exhibits to showcase various concepts they had learned it toh it out a project hitila math mehla you can organize you can say it encouraged creativity and teamwork while reinforcing their understanding of math topics the fair was a huge success and students were enthusiastic about demonstrating their exhibits to peers and parents that give them a sense of confidence so you can say like that then how do you handle classroom discipline while maintaining a positive learning atmosphere you know discipline is the obedience to rules and regulations imposed by the school the classroom discipline is a must otherwise whole class will fall apart the question as well how do you maintain discipline discipline is essential for effective learning environment i believe in setting a clear expectation and rules from the beginning to the school so the teacher has to set the bar from the very beginning i use positive reinforcement to acknowledge good behavior and address any issues promptly and privately he must be told scolded but when someone is pressed it must be done in front of everybody so positive reinforcement will happen and my goal is to establish respectful supportive classroom atmosphere where students can thrive and prosper then as a math teacher how do you say stay updated with the latest techniques in the field of mathematics to write out a question ashe jai pili aponamane kemiti nijuko updated rakhuchanilthi fast changing environment of the world technological era to stay updated i actively participate in professional development workshops attend math conferences collaborative with other math educators i also regularly read educational journals and publications related to math education to gain insight to the latest teaching methods and research so it out a handy answer hey parigo how do you describe your teaching philosophy and how to align oavs educational goals to aponamane oavs education goals my teaching philosophy revolves around fostering a growth mindset student encouraging critical thinking and promoting a positive learning environment i believe in nurturing students curiosity and guiding them to become independent learners these principles align perfectly with oavs commitment to holistic education and individual development once he becomes self-reliant self-sufficient and i think he or she will do wonders to his mathematical ability question number 12 how do you incorporate technology in your math lessons and enhance student learning you know technology can significantly enrich math education i use interactive whiteboards educational apps math software and student visualize abstract concept these create a immersive learning experience to cater different styles how do you differentiate your instruction to accommodate student with varying abilities and learning preferences different differentiation is vital so i employ varied instruction strategies group activities personalized assignment to cater to individual learning this approach ensures every student has an opportunity to succeed because success is the birthright of every student every student must be given ample opportunity to succeed in their class how do you assess students understanding of math concept beyond traditional test and exam traditional to amr school leh parikhya hao chi ta baad ya apna kona approach karibhe question aasi paare in addition to regular test i use formative assessment like quiz group discussion projects hand-on activities these methods provides provide holistic view of student understanding and progress how do you motivate student who may be disinterested to math to become more engaged to become more engaged so i use real life example and relate math to student interest to student interest to make it relevant to student interest to make it really relevant i am to ignite that curiosity and help them to discover the beauty of math how do you keep parents informed about their child's progress in the math parents when they want to be updated with their child's progress so i regularly communicate with parents through emails phone calls we give information about the progress done by the student i also provide updates the child's academic performances trends and areas of improvement this open communication ensues parents involved in the child's learning journey can you describe a time when successfully used technology enhance a math lesson in a geometry lesson i used geometry visualization software that allows students to manipulate shapes and angles in 3d so i do 3d education i have been used used successfully this hand-on experience helps students to grasp abstract concept and strengthen their special learning skill how do you handle constraints so and covering the math curriculum and ensuring student so that time management is crucial i prioritize key concept i use efficient teaching strategies to optimize learning within available time so that instead of wasting time whenever they are getting time they must optimally utilize it i also provide additional resources for students who want to explore topics further then how do you encourage students to pursue math beyond the classroom such as participating in the math competition or clubs i promote participation in math competition and clubs by highlighting their benefits such as building problem solving skills boosting confidence i also provide information about local math events and encourage students so as a math teacher i always find out where such competitions take place i inform my students and make them interested to join such competitions how do you incorporate your life application of math into your lessons and make the subject more relevant i regularly use real world scenario and example in math lessons i demonstrate how math is used in budgeting cooking or calculating measurements this approach helps students to connect math to their daily lives to so if you want to join as i have already said click on the google form below विवीड तेटर्स फेले डिटवार्ट टेस्टी आफ इस और बेसे और टेंटर्व्व मेज़ पीटूस ऑ्पार लगश्ट।